राधे राधे एवरीवन, आप सभी को सकट चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि सकट चौथ व्रत का उद्यापन कैसे किया जाता है। जिस तरह से हम करवा चौथ का उद्यापन करते हैं, ठीक उसी तरह से सकट चौथ का भी उद्यापन किया जाता है। उद्यापन करना और उजमन करना एक ही बात है। कुछ लोग सकट चौथ का उद्यापन कह देते हैं तो कुछ लोग सकट चौथ का उजमन कह देते हैं। तो उजमन और उद्यापन में आप कंफ्यूज ना हो, उजमन करना और उद्यापन करना एक ही बात होती है। तो देखिए, जब भी हम सकट चौथ व्रत का उद्यापन करते हैं तो हमें कुछ सामग्री चाहिए होती है और हमें चौदह महिलाओं को बुलाना होता है जिनको हम ये सामग्री दान देते हैं। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि सकट चौथ व्रत का उद्यापन कैसे किया जाता है, क्या सामग्री हमें चाहिए होती है, किन महिलाओं को हमें बुलाना होता है, अगर महिलाएं ना मिले तो हम उजमन कैसे कर सकते हैं। सकट चौथ के उद्यापन या उजमन के विषय में संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सकट चौथ का उद्यापन करने के लिए सबसे पहले हमें तिल चाहिए होंगे। तो आप एक दिन पहले ही तिल मंगवा के रख लें। तिल को भून के हमें तिलकुट बनाना है। तिलकुट हमें सकट चौथ के दिन ही बनाना है, इस बात को आप ध्यान रखें। सिर्फ आप तिल मंगा के एक दिन पहले रख लें, तैयारी आप पहले ही कर लें। सकट चौथ के दिन तिल को भून के उन्हें मिक्सी में पीस लें या कूट लें, फिर उसमें आप कोई भी मीठा मिला सकते हैं, बूरा मिला सकते हैं, शक्कर मिला सकते हैं या खांड मिला सकते हैं और उसको आप तिलकुट बना लेंगे। तो देखिए, इस तरह से तिलकुट बना के हमें चौदह कटोरियों में तिलकुट रखना है। मैंने यहाँ पर, क्योंकि ये डेमो वीडियो है इसलिए डिस्पोजल कटोरियां ली हैं। आप जब उद्यापन करेंगे तो आप स्टील की कटोरियां ले लीजिएगा। आप अपने बजट के अनुसार छोटी या बड़ी कटोरी मंगवा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए, चौदह कटोरियां लेके उसमें आपको तिलकुट भर लेना है। जितनी भी कटोरियां तिलकुट की हैं सभी में हमें दक्षिणा जरूर रखनी है। तो आप चाहें तो आप पांच रुपए, दस रुपए, पंद्रह रुपए, बीस रुपए, जितनी भी आपकी श्रद्धा है उसके अनुसार आप सभी कटोरियों में दक्षिणा रख लीजिए। और जब भी आप सकट चौथ का उद्यापन करते हैं तो एक दिन पहले ही हम चौदह महिलाओं को निमंत्रण दे देते हैं। इन चौदह महिलाओं में आपकी सासू जी भी होंगी, आपकी जिठानी होंगी, आपकी ननद होंगी, यानी किन्हीं भी चौदह महिलाओं को आप बुला सकते हैं। अगर आपकी सासू जी हैं और ननद जेठानी है तो उन्हें भी आप जरूर बुलाइए। इसके अलावा जो भी आपके आसपास महिलाएं हैं, किसी भी सुहागन महिला को आप इन चौदह महिलाओं में बुला सकते हैं। तो आप पहले दिन ही निमंत्रण दे देंगे। अगले दिन सुबह पहले आप तिलकुट बना लीजिए। तिलकुट बनाने के बाद चौदह कटोरियों में ये तिलकुट आप रख देंगे। इसके बाद हमें क्या क्या लेना है, देखिए हम एक साड़ी ले लेंगे। आप साड़ी लेना चाहें तो साड़ी ले सकते हैं, अगर आप सूट लेना चाहें तो आप सूट ले सकते हैं। जो भी चीज आपकी सासू जी या ननद जिसको भी आप ये देने वाले हैं, जो भी पहनती हैं उसी के हिसाब से आप ये कपड़े ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक साड़ी ले ली है। साड़ी के साथ ही हमें एक पैंट शर्ट का जोड़ा भी लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक पैंट शर्ट का जोड़ा ले लिया है और साथ में ही हमें सुहाग का सामान लेना है। तो सुहाग की लगभग सभी चीजें जो भी मेकअप का सामान होता है वो सभी हमें लेना होता है। तो आप इसमें ग्यारह चीजें, सोलह चीजें, नौ चीजें, जितनी चीजें हो सके उतने ले सकते हैं। इसके साथ ही हमें सोने और चांदी का दान भी जरूर करना होता है। तो देखिए सोने की आप नोज पिन ले सकते हैं और साथ में ही आप चांदी के बिछिए ले सकते हैं। तो इस तरह के आप चांदी के एक जोड़ा बिछिए ले सकते हैं। और देखिए क्योंकि नोज पिन बहुत छोटी होती है तो इसलिए मैंने नोज पिन को पैकेट में रखा हुआ है ताकि ये गुम ना हो। आप भी नोज पिन को अलग से किसी पेपर में ही रख लें। तो यहाँ पर देखिए बिछिए मैंने चांदी के ले लिए हैं और आप चाहें तो आप पायल भी ले सकते हैं चांदी की। आप अपने सामर्थ्य के अनुसार दान कर सकते हैं। देखिए दान की कोई सीमा नहीं होती है, आप कम या ज्यादा कितना भी दान कर सकते हैं। आप चाहें तो आप पायल ले सकते हैं, चांदी का छल्ला ले सकते हैं, या आप सिर्फ बिछिए और एक नोज पिन लेंगे तो इतना भी काफी है। तो आप अपने सामर्थ्य के अनुसार ये चीजें ले लीजिए। साथ में हमें दक्षिणा जरूर लेनी है तो आप यथासंभव दक्षिणा ले लीजिएगा। ये सारा सामान हम एक जगह रख लेंगे और जो हमने तिलकुट की कटोरियां बनाई है वो तिल की कटोरी भी हम एक इसमें रख देंगे। तो यहाँ पर हमने एक तिल की कटोरी रख ली है। अगर आप घर पर बुलाकर महिलाओं को खाना खिलाकर उजमन कर रहे हैं तो फिर तो बस हमें इतना ही सामान चाहिए होगा। और अगर आप ये सामान उनके घर दे के आ रहे हैं तो तिलकुट की कटोरी के साथ साथ आपको कोई भी खाने की सूखी चीज जरूर लेनी होगी। आप चाहे तो लड्डू ले सकते हैं या आप चाहे तो मठरी ले सकते हैं, नमक पारे ले सकते हैं, कोई भी चीज आप ले सकते हैं। तो देखिए इस तरह का हमें एक पैकेट बना लेना है। और ये जो सामान है, जो साड़ी और सिंगार के सामान वाला जिसमें पायल वगैरह आप रखेंगे, तो ये सामान हमें अपनी सासू जी को देना है। अगर आपकी सासू जी नहीं है तो आप अपनी ननद को या जिठानी को भी ये सामान दे सकते हैं। इसके साथ ही देखिए हमें टोटल चौदह महिलाओं को बुलाना है तो एक को तो हम ये बड़ा पैकेट देंगे। इसके अलावा हम चौदह ब्लाउज के पीस ले लेंगे। आप चाहें तो आप ब्लाउज के पीस ले सकते हैं या सूती जो दुपट्टे आते हैं आप वो भी ले सकते हैं। तो ब्लाउज के पीस हम ले लेंगे। तेरह ब्लाउज के पीस लेकर उन पर हम दो सिंगार की चीजें रख देंगे, जैसे बिंदी और मेहंदी आप रख सकते हैं, बिंदी और चूड़ी आप रख सकते हैं। तो दो चीजें आप जरूर रखें। आप चाहें तो कीप वाली मेहंदी ले सकते हैं या पाउडर वाली जो मेहंदी आती है वो पैकेट भी आप ले सकते हैं। इसके बाद जो तिल हमने बनाए थे तो एक कटोरी हम इसमें तिल रख देंगे और कोई भी नमकीन चीज या लड्डू या मट्ठी, नमक पारे, कोई भी जो आप खाने की चीज देंगे वो आप इसमें रख देंगे। इस तरह से हमें तेरह पैकेट बना लेने हैं। तो देखिए मैं प्लेट में रख के इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। ब्लाउज का पीस मैंने ले लिया है, एक बिंदी का पत्ता ले लिया है, एक मेहंदी ले ली है। दो चीजें श्रृंगार की हमें जरूर लेनी है, कोई भी दो चीजें आप ले सकते हैं। साथ में ही हमने तिल ले लिए हैं, तिल में दक्षिणा भी रखी हुई है और खाने की कोई भी चीज हम इसके अलावा एक और ले लेंगे। तो ये इस तरह के हमें तेरह पैकेट बना लेने हैं। टोटल हमारे चौदह पैकेट हो गए हैं, एक बड़ा पैकेट और तेरह ये छोटे पैकेट। जो बड़ा पैकेट है वो हमें अपनी सासू जी को देना है और छोटे जो ये तेरह पैकेट बनेंगे ये जितनी भी महिलाएं हम बुलाएंगे उनको सभी को दे देंगे। तो जितने भी हमने ये कटोरियां रखी हुई है ना, दक्षिणा रख के, उनके साथ सभी के साथ हम ब्लाउज पीस और श्रृंगार का सामान रख देंगे। इस तरह से टोटल हमने चौदह पैकेट बना लेने हैं। सकट चौथ के दिन दिन में कहानी सुनने के बाद ये सारा सामान हमें एक जगह रखना है। उसके बाद ये सारा सामान हमें मिनस देना है। तो हाथ में जल लेके इस तरह से हम इस सारे सामान के ऊपर से वार के हाथ जोड़ के चुचकार लेंगे। इस तरह से हम सारा सामान मिनस देंगे। मिनसने के बाद हम ये सामान महिलाओं को बांट देंगे। तो इस तरह से हम एक एक महिला के हाथ में सामान देंगे, उनके पैर छुएंगे और उनसे आशीर्वाद लेंगे। इस तरह से हमारा सकट चौथ का जो उद्यापन है वो पूर्ण हो जाता है। और देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर महिलाएं आपके घर में आती हैं तो फिर तो आप वहीं पर उनके पैर छू के, उनके सभी के साथ कहानी सुन के, इस कहानी के बाद उनके पैर छू के सामान उनको दे देंगे। लेकिन आजकल क्या होता है कि आजकल की बिजी लाइफ में किसी के पास इतना समय नहीं होता है कि वो त्योहार के दिन किसी के घर जा पाए। तो अगर महिलाएं नहीं आ पा रही हैं आपके घर तो कोई बात नहीं, आप कहानी सुनने के बाद ये सारा सामान मिनस के रख दीजिए, उसके बाद आप उनके घर पहुंचा सकते हैं। या ऐसा होता है कि कई बार क्या होता है, बारह तेरह महिलाओं के घर तो आपने पहुंचा दिया, लेकिन एक दो महिलाएं ऐसी हैं जो जिनका घर बहुत दूर है, आप सकट के दिन उनके घर नहीं जा पाते हैं, तो कोई बात नहीं, आप बाद में भी ये सामान उनको दे सकते हैं। तो इस तरह से हमें सकट चौथ का उजमन करना होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि सकट चौथ व्रत का उजमन या उद्यापन आप जीवन में कभी भी कर सकते हैं। कुछ महिलाएं चौदह व्रत करने के बाद यानी चौदह वर्ष के बाद सकट चौथ का उद्यापन करती हैं, कुछ महिलाएं बीस साल के बाद, कुछ महिलाएं पच्चीस साल के बाद ये उद्यापन करती हैं। तो आप कभी भी किसी भी सकट चौथ के व्रत के दिन ये उद्यापन कर सकते हैं। देखिए, सकट चौथ व्रत का उजमन या उद्यापन करना अलग चीज है और सकट चौथ का कंडवारा बांटना अलग चीज है। सकट चौथ का जो उजमन या उद्यापन किया जाता है, ये उद्यापन जीवन में एक बार ही किया जाता है, लेकिन सकट चौथ का कंडवारा घर में कभी भी जब भी किसी लड़के का जन्म होता है उसके बाद जो भी सकट चौथ आती है तब कंडवारा बांटते हैं, और किसी भी लड़के की शादी होती है उसके बाद सकट चौथ का कंडवारा बांटता है। तो कंडवारा बांटना एक अलग चीज होता है। कंडवारे की वीडियो आपको अलग से चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख लेना। फ्रेंड्स, सकट चौथ व्रत से रिलेटेड सभी वीडियो चैनल पर आ चुके हैं। सकट चौथ व्रत की कथा कैसे सुनते हैं, सकट चौथ पर पूजा कैसे करते हैं, कंडवारा कैसे बांटते हैं, कौन सी कथा सुनते हैं, ये सभी वीडियोज आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उन्हें भी एक बार जरूर देखना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये वीडियो आप अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कर देना, हो सकता है कि वो सकट चौथ का उद्यापन करने के विषय में सोच रहे हों। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।